आज है Navratri का दूसरा दिन। आप सभी को हैप्पी Navratri और माता रानी आप सबको हमेशा खुश और स्वस्थ रखें। आप सभी का स्वागत है kitchen to kitchen Puja cooking blog में। मेरा पूरा नौ दिन का उपवास होता है, तो इस मतलब कि मेरे चैनल पे आप पूरे नौ दिन में अलग अलग Navratri Special recipe देखने को मिलेगा, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले मैंने यहाँ भिगोया हुआ साबूदाना लिया है और एक कच्चा आलू जिसे कि ग्रेट कर लिया है। इसमें है ना लाल मिर्च हम कट करके डाल देंगे, आप हरी मिर्च भी डाल सकते हो। दो चम्मच मूंगफली का पाउडर डाल जाएगा और एक चम्मच दही जाएगा। और ये बिल्कुल नई रेसिपी है, आप इसमें सेंधा नमक डाल सकते हो। नॉर्मल बना रहे हो खाने के लिए तो नमक डाल दीजिए नॉर्मल वाला, लेकिन मैं सेंधा नमक भी नहीं खाती हूँ तो मैं इसको नहीं डालूंगी। और धनिया पत्ता डाल सकते हैं, जीरा पाउडर डाल सकते हैं, काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप खाते हो तो। मैं नहीं खाती हूँ उपवास में, इसलिए मैंने नहीं डाला है और नमक भी टोटली स्किप कर दिया है। और अब अच्छे तरीके से इन सारी चीज़ों को है ना मिक्स कर लेंगे हम बढ़िया से। और उसके बाद इसमें मतलब कि अच्छा सा एक गोल गोल शेप का हम बनाकर रेडी करेंगे, जो कि बहुत tasty लगता है फ्रेंड्स। आप अगर नवरात्र में हो, उपवास है तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए अच्छे से मिक्सचर को मिक्स कर लिया है और बस अब इसके लड्डू बना लेने हैं इस तरीके से छोटे छोटे से। और सारे मतलब कि जो लड्डू है उन्हें हम बनाकर यहाँ पर रेडी कर लेंगे। और ये Healthy भी है क्योंकि सिर्फ है ना आधी चम्मच घी में मैंने इसे बनाया है। तो गैस स्टार्ट करती हूँ और अप्पे पैन में रख देती हूँ। अगर अप्पे पैन नहीं है ना तो आप तवे पे भी बना सकते हो, लेकिन राउंड शेप मत करना, आप इसे ना हल्का सा चपटा कर लेना टिक्की के जैसे। और इसमें बिल्कुल आप देख सकते हो छोटा सा चम्मच है और मैंने आधे चम्मच घी में पूरा मतलब कि ग्रीस कर लिया इस तरीके से। और जो हमारे ये अप्पे हैं उन्हें हम डाल देंगे इसके अंदर और अच्छे तरीके से सिकने देंगे। इसका लीड हम मतलब कि ढक्कन लगा देते हैं और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से सिकने देंगे एक साइड से, और फिर इसको हम पलटेंगे। तो चलिए तीन मिनट लगभग हो गए हैं, एक साइड से बढ़िया से ब्राउन और क्रिस्प हो चुके हैं। तो सारे अप्पे को हम इस तरीके से पलट देते हैं और ये इससे पेट भी भर जाता है और मतलब डीप फ्राई भी नहीं है तो Healthy भी है। तो सारे अप्पे को पलट दिए हैं। फिर से हम इसे तीन से चार मिनट के लिए है ना ढक के पका लेंगे बढ़िया तरीके से। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने देंगे। और यहाँ पर लगभग पूरे आठ मिनट हो चुके हैं और ये हमारा जो अप्पे है बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए इसे मैं निकालती हूँ और आपको दिखाती हूँ। ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्प बनते हैं फ्रेंड्स, ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। और व्रत में हो तो डेफिनेटली अभी बना लो, बनाना बहुत ज़्यादा आसान, मतलब मुश्किल से ना दस से बारह मिनट का समय लगता है और आप इसे बनाकर रेडी कर लोगे।
ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना दिखने में। तो चलिए अब इसे फटाफट से मैं प्लेट में निकालती हूँ। और अगर आप ग्रीन चटनी खाते हो उपवास वाला तो आप उसके साथ एंजॉय कर सकते हो, लेकिन मैं धनिया पत्ता नहीं खाती हूँ तो मैंने इसे ना दही के साथ सर्व किया है। ऊपर से थोड़ा सा चीनी डाल लिया था और ये बहुत ज़्यादा tasty लग रहा था। पेट भी भर गया लेकिन मन बिल्कुल नहीं भरा। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। और रेसिपी अगर अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.